Hello guys, this is Navneet Mahant, department of agricultural entomology. आज हम बात करने वाले हैं trichogramma, जो कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट होता है, उसके मास मल्टीप्लिकेशन और trichogramma के मास मल्टीप्लिकेशन के लिए जो laboratory host जिसका यूज़ किया जाता है Corcyra cephalonica, उसके मास मल्टीप्लिकेशन के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं mass multiplication of Corcyra cephalonica, that means trichogramma के जो लैब होस्ट है, जिस पे हम trichogramma को, trichogramma का जिसके ऊपर हम मास मल्टीप्लिकेशन करते हैं, उसका मास मल्टीप्लिकेशन पहले कैसे किया जाना चाहिए, उसको कैसे हम उसका मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, लैब में हम कैसे उसको रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, उनको प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें जो मटेरियल चाहिए होता है वो है sterile sorghum, Corcyra rearing box, या फिर हम बॉक्स अगर ना हो तो उसकी जगह हम ट्रे या जार का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा Corcyra egg laying cage, Corcyra egg laying cage जो है कुछ इस तरह से होता है कि उसमें Corcyra जब अंडे देती है तो एग्स उसमें से नीचे गिर जाते हैं और एडल्ट अंदर ही रहते हैं, केज के अंदर ही होते हैं और अंडे जो है बाहर हम कलेक्ट कर लेते हैं। और उसके अलावा जो अगला चीज़ चाहिए वो है ब्लैक क्लॉथ, काला कपड़ा, जिससे कि हम उसको ढक सकें, अंधेरे में रख सकें, क्योंकि Corcyra जो है वो नॉक्टर्नल इंसेक्ट होते हैं। Corcyra cephalonica ये राइस ग्रेन मोथ जो है नॉक्टर्नल इंसेक्ट होते हैं, रात के समय में ये ज़्यादा एक्टिव होते हैं, इसीलिए हम हमेशा काला कपड़ा ढक के रखते हैं ताकि उनको आ, ताकि उनको लगे कि ये रात का समय है, that means उनको दिन का आभास नहीं होना चाहिए, इसलिए हम काले कपड़े से ढक के रखते हैं। उसके अलावा mosquito net, table, racks for placing Corcyra eggs. Corcyra eggs को रखने के लिए रेक्स की आवश्यकता होती है, थोड़ी सी honey, glycerin, tips for collecting Corcyra moth. Corcyra क्योंकि जो जिस केज में हम Corcyra को पालते हैं, जहाँ पे हम उनका मल्टीप्लिकेशन करते हैं, उनका रियरिंग करते हैं, वहाँ से एडल्ट मोथ को एग लेइंग केज में ट्रांसफ़र करने के लिए ट्यूब में पहले कलेक्ट करना पड़ता है, इसलिए हमें Corcyra मोथ को कलेक्ट करने के लिए ट्यूब की आवश्यकता होती है। मेजरिंग सिलेंडर ताकि हम Corcyra एग को मेज़र कर सकें, plastic tube for egg laying purpose, brush, Roasted groundnut powder, groundnut powder जो है इस इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। Yeast five gram, wettable sulphur five grams और streptomycin sulphate, streptomycin point zero five grams. ये सारे के सारे मटेरियल्स Corcyra के मास मल्टीप्लिकेशन के लिए ज़रूरत होता है। Preparation of egg laying cage for Corcyra cephalonica. जैसे कि मैंने एग लेइंग केज के बारे में बताया था, जहाँ पे हम Corcyra को रखते हैं उनकी एग लेइंग के लिए, तो वो किस तरह से एग लेइंग केज बनाए जाते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो उसके लिए एग लेइंग केज के लिए हम एक सामान्य सा बकेट यूज़ कर सकते हैं या फिर हम फनल, प्लास्टिक का फनल भी यूज़ कर सकते हैं। सिंपली एक बकेट के ऊपर वाले हिस्से में जाली जो मॉस्किटो नेट होता है उसको हम आ, उसमें बंद कर सकते हैं। जो बकेट होता है उसके ऊपरी सिरे को, उसके मुंह को बारीक जो वायर मेश होते हैं उससे भी उसको ढक सकते हैं ताकि Corcyra के एडल्ट वहाँ से बाहर ना निकल सकें। बस उसके छेद इतने छोटे, इतने बड़े होने चाहिए कि Corcyra के एग्स उस जाली के छेद से बाहर निकल सकें। Make a hole on the centre of the bottom of the plastic bucket. Plastic bucket के सेंटर, बॉटम के सेंटर पे एक होल बनाते हैं जिससे कि एडल्ट को उसके अंदर डाला जा सके। और keep the bucket inverted on the plastic tub. जैसे कि ये टब दिखाई दे रहा है, इस तरह से टब के ऊपर प्लास्टिक बकेट को हम पलट के रख देते हैं जिससे कि जाली वाला हिस्सा नीचे टब की तरफ हो, ऊपर के हिस्से में छेद हो, जहां से हम Corcyra के एडल्ट को उसमें पेनिट्रेट कर सकें, इनोकुलेट कर सकें। अब हम बात करते हैं आ, उसके बाद में स्टेरिलाइज the rearing box. हम बात कर लेते हैं इसके बाद Corcyra cephalonica के रिप्रोडक्शन के लिए हम कौन-कौन से स्टेप्स अपनाते हैं। उनके लिए सबसे पहले जो रेयरिंग बॉक्स Corcyra cephalonica के रेयरिंग के लिए जो भी हम वुडन बॉक्स या प्लास्टिक ट्रे का यूज़ करते हैं, सबसे पहले हम उसको स्टेरिलाइज करते हैं ताकि Corcyra के अलावा किसी अदर इंसेक्ट की उसमें एग्स ना हो।
उसको हम अगर प्लास्टिक या आ, कोई अदर मेटल के बर्तन अगर यूज़ करते हैं तो उस कंडीशन में उसको अच्छे से वॉशिंग पाउडर से धो लेना चाहिए। धोने के बाद हम उसको सनलाइट में सुखाते हैं, जिससे कि उसमें डिफरेंट टाइप्स के जो फंगस, बैक्टीरिया या फिर जर्म्स होते हैं वो नष्ट हो जाएँ। हम इसमें जो रेयरिंग केज, रेयरिंग बॉक्स जो बना के रखे हुए हैं Corcyra cephalonica के लिए, उसमें ब्रोकन ग्रेन्स जिसको आ, क्या कहना चाहिए, जो ज्वार या फिर मेज के जो ग्रेन्स हैं, ब्रोकन ग्रेन्स, उसको हम उसमें डालते हैं। एक बॉक्स के अंदर लगभग ढाई के जी हम स्टरलाइज्ड ग्रेन को हम उसमें डालते हैं। उसमें 100 ग्राम रोस्टेड ग्राउंडनट पाउडर, 5 ग्राम ईस्ट, 5 ग्राम वेटेबल सल्फर और 0.05 ग्राम स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट को डाल के उसको अच्छे से मिक्स करते हैं, ताकि ये Corcyra cephalonica के फीडिंग के लिए फेवरेबल हो जाए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना चाहिए। उसके बाद <clears throat> एक बॉक्स के अंदर एक क्यूबिक सेंटीमीटर Corcyra एग हम प्लेस करते हैं। एक बॉक्स के अंदर एक क्यूबिक सेंटीमीटर Corcyra एग, Corcyra एग जो पहले से जहां मास मल्टीप्लाई किए जाते हैं वहां से हम Corcyra एग हम ला सकते हैं। तो Corcyra एग्स एक क्यूबिक सेंटीमीटर में लगभग अट्ठारह हज़ार Corcyra एग्स आते हैं। पंद्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार तक Corcyra एग हो सकते हैं। तो एक सीसी Corcyra एग एक बॉक्स के अंदर हम आ, उसको स्प्रिंकल करते हैं, उसमें छिड़क देते हैं। उसके पश्चात को जो बॉक्स होता है उसको अच्छे से ढक दिया जाता है और रेक में रख दिए जाते हैं। Keep the boxes in racks protected by ant pens, क्योंकि ये जो इंसेक्ट होते हैं इन पे प्रीडेटर्स बहुत जल्दी अटैक कर सकते हैं, प्रीडेटर्स और पैरासिटॉइड्स, पैरासाइट्स, इसलिए इनको चींटियों से या अदर प्रीडेटर से बचा के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जिस स्थान पे इसको प्लेस किया जाता है, जहाँ रखे जाते हैं, जो लैब होता है वहाँ अट्ठाईस से तीस डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर को मेंटेन करके रखना ज़रूरी होता है। वहाँ का रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी पचहत्तर परसेंट पचहत्तर से अस्सी परसेंट तक रखना चाहिए। मोथ जो है, जो रेयरिंग बॉक्स है उसमें से मोथ चालीस दिन में निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। एक आ, जो बॉक्स है रेयरिंग बॉक्स सिफेल Corcyra के जो रेयरिंग बॉक्स हैं जिसमें हमने वन सी सी एग्स डाले हुए हैं, चालीस दिन के पश्चात उसमें से एडल्ट इमर्ज होना स्टार्ट हो जाते हैं। Bring the box ready for moth emergence and collect moth inside the net by glass tube. हम उनको ग्लास ट्यूब से कलेक्ट कर लेते हैं और जो एडल्ट मोथ होते हैं जो हमने ग्लास ट्यूब के थ्रू कलेक्ट किए हुए हैं उसको हम एग लेइंग चैम्बर, जो कि एग लेइंग बकेट या एग लेइंग बॉक्स या एग लेइंग चैम्बर जो हम बना के रखे हुए हैं उसमें एडल्ट मोथ को हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। उसके साथ ही जो एग लेइंग चैम्बर है उसमें हम 20 percent honey plus vitamin E solution का विटामिन ई और हनी का 20 परसेंट सॉल्यूशन जो हम पहले से बना के रखे हैं उसको कॉटन से सॉक करके उसी एग लेइंग चैम्बर पे डाल देना चाहिए, जिससे कि जो एडल्ट मोथ हैं उनको उस पर फीड कर सकें, उनको न्यूट्रिशंस मिलते रहें। इसके पश्चात हम डेली उसमें से अंडे कलेक्ट कर सकते हैं। एग लेइंग चैम्बर से हमें डेली अंडे कलेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मास प्रोडक्शन ऑफ trichogramma की। trichogramma के मास प्रोडक्शन कैसे किए जाती हैं। trichogramma के मास प्रोडक्शन के लिए हमें जो मटेरियल चाहिए वो है सीजर, that means कैंची, ब्रश, गम। गम क्योंकि गम जो होते हैं उसमें बहुत सारे केमिकल केमिकल्स यूज़ होते हैं, इसलिए हम नॉर्मल गम यूज़ ना करके अरेबिक गम का यूज़ करते हैं, जो कि हर्बल होता है और नॉन टॉक्सिक होता है। इसके अलावा टी स्टेनर, ट्राइको कार्ड। ट्राइको कार्ड बनाने के लिए हम सिंपली कार्डबोर्ड या हार्ड शीट का हम यूज़ कर सकते हैं। 50 percent honey solution, stapler, refrigerator, UV lamp. UV lamp जो कि Corcyra के एक को स्टेलाइज करने के लिए, उसको ट्रीट करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। Nucleus culture of trichogramma, trichogramma के न्यूक्लियस कल्चर और polythene bag, rubber bands etcetera, ये सारे के सारे मटेरियल्स की आवश्यकता होती है। अब मेथडोलॉजी, Corcyra ट्राइको कार्ड बनाने के लिए हम आ, किस तरह से उसको यूज़ कर सकते हैं। trichogramma ट्राइको कार्ड बनाने के लिए हमें कौन से प्रोसेस करने पड़ते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले Corcyra जो के जो एग्स हमने कलेक्ट किए हुए हैं बकेट से, उसको साइब से, छलनी से छान लेना चाहिए। पंद्रह, तीस और पैंतालीस, फिफ्टीन, थर्टीन, फोर्टी फाइव में साइब से हमें उनको छान लेना चाहिए, क्योंकि एडल्ट के विंग्स और आ, उनके हेयर्स उस पर गिरे होते हैं, जिसको साइब्स के थ्रू हम छान के अलग कर सकते हैं। Prepare tricho card by cutting the cardboard sheet. हम कार्डबोर्ड शीट को ten centimetre into ten centimetre के साइज पे हम कार्ड शीट को काट के ट्राइको कार्ड तैयार कर लेते हैं और उस पर जो अरेबिक गम है उस ट्राइको कार्ड पे पूरी तरह से अच्छे से फैला देते हैं। इसके पश्चात टी स्ट्रेनर की मदद से, चाय छन्नी की मदद से जो ट्राइको जो Corcyra के एग्स हैं उसको पूरे ट्राइको कार्ड के चारों तरफ अच्छे से फैला दिए जाते हैं और गम के सूखने का वेट करते हैं। जो एक्स्ट्रा एग्स होते हैं उसको ब्रश की मदद से बाहर निकाल दिया जाता है और जो ट्राइको कार्ड हमने बना के रखा हुआ है, जिसमें हमने Corcyra के एग्स प्लेस किए हैं, उसको 30 मिनट के लिए यूवी लाइट में ट्रीट किया जाता है ताकि Corcyra के जो एम्ब्रियो हैं एग्स के अंदर मर जाएं। क्योंकि हम जब फील्ड में रिलीज़ करते हैं trichogramma को, उस कंडीशन में हमें trichogramma इंसेक्ट्स की आवश्यकता होती है, ना कि Corcyra की। तो इसीलिए Corcyra के जो एम्ब्रियो होते हैं उसको यूवी लैम्प से पूरी तरह से मार दिए जाते हैं। इसके पश्चात पॉलीथीन बैग में, पॉलीथीन के अंदर सिक्स इस टू वन के रेशियो में Corcyra एक वाला कार्ड और एक trichogramma न्यूक्लियस कार्ड रख दिए जाते हैं। That means छः Corcyra एक वाले कार्ड और एक trichogramma न्यूक्लियस कार्ड को हम रखते हैं और उसको रबर बैंड से अच्छी तरह से पैक करते हैं। साथ ही उस पॉलीथीन पैक के अंदर 50% हनी और विटामिन ई का सॉल्यूशन जो बना के रखते हैं उसको कॉटन से स्वैप करके भी अंदर रखते हैं ताकि जो एडल्ट trichogramma इंसेक्ट है वो बाहर निकलने पे वो उन पे फीड कर सकें।
इसके बाद जो दो दिन के पश्चात जो हमने न्यूक्लियस trichogramma न्यूक्लियस कार्ड जो रखा हुआ है उसमें से एडल्ट बाहर निकलते हैं, एड trichogramma के एडल्ट बाहर निकलते हैं और हनी सॉल्यूशन पे फीड करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं और जो छः Corcyra एग्स कार्ड हमने पहले से प्लेस कर रखे हैं उसको आ, उस Corcyra एग कार्ड को वो पैरासिटाइज करना स्टार्ट करते हैं। ये छः दिन के पश्चात पूरी तरह से सॉरी दो दिन के पश्चात ही, मात्र दो दिन में ही ये आ, जो trichogramma होते हैं पूरे के पूरे छः Corcyra कार्ड को पूरी तरह से पैरासिटाइज कर चुके होते हैं। हमारा जो ट्राइको कार्ड है ये पूरी तरह से फील्ड में रिलीज़ करने के लिए रेडी हो चुका होता है। इस कंडीशन में हम इसको टेन, टेन डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर मेंटेन करके इसको लगभग 20 से 25 दिन तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। अगर टेम्परेचर ट्वेंटी डिग्री से एबव हुआ तो उस कंडीशन में ट्राइको कार्ड से जो एडल्ट हैं, trichogramma के एडल्ट हैं, वो दो दिन में ही बाहर निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। ये जो रेडी ट्राइको कार्ड है इसको हम स्टेपल की मदद से पेड़ पत्तियों को जो फील्ड में पौधों के पत्तियों के निचली सतह पे स्टेपल की मदद से प्लेस कर देते हैं, जो कि डिफरेंट लेपिडोप्टेरॉइड पेस्ट को कंट्रोल करने में काफ़ी हद तक सहायक होते हैं। आज के लिए गाइस बस इतना ही। Thank you.